आगे बढ़ते हुए एवीपियस निउस की टीम ब्लॉक मुडा पांडे इस्थित चैदपूर विसाहट गाउं पहुंची लगबख 6,000 की अबादी वाली यह ग्राम पंचायत जिला मुक्याले से 30 किलो मीटर तो वहीं ब्लॉक से इस गाउं की दूरी मात्र 15 किलो मीटर ही है बर्तमान समय में इस गाउं के प्रधान उदयपाल सिंग है लगबख 300 कुल वोटर संख्या वाली यह ग्राम पंचायत बेहतर तरीके से विकास के पतपर चल रही है प्रधान ने बताया कि उनके गाउं में शिक्षा का इस्तर बहुत ही अच्छा है उनके दौरा बताया गया कि गाउं में जूनियर वा प्राइमेर पार्ट्च वालाओं के अंतगरत लगवट सबच 600 बच्चे शिक्षा ग्रहन करते हैं वही गाउं में सरकार दौरा भेज़े जाने वाले सवी तरीके के लावों जैसे विद्वा पेंशन, विध्धा पेंशन वा विकलांग पेंशन योजना के अंतगरत उनके दौरा सवी लावार्तियों को लाव भी दिया जाता है ग्राम प्रधान ने बताया कि उनके गाउं में पानी की समस्या दुरुस्ट कराने के लिए उन्होंने अपने गाउं में 12 हेंट पंप लगवाए हैं साथी 12 और हेंट पंपों की सरकार से मांगी है वहीं बिजली की विवस्ता दुरुस कराने के लिए उनके द्वारा 125 बिजली के पोल वा 11 बिजली के क्लांसफार्मर भी लगवाए गई हैं जब ABPS News Team ने पर्धान के द्वारा कराये के काडियों की समीक्षा की तो पाया की गाउं में उनके द्वारा 10 रास्ते बनवाए गई हैं उनने बताया कि उनके द्वारा नल वर इबोरिंग के काड़े बी कराये गई हैं गाउं में सोलर लाइत की विवस्था भी प्रधान द्वारा वर्तमान समय में की गई है वर्तमान प्रधान ने बताया कि उनके द्वाराप मंती आवासयुजना वा-इंदर्र आवासयुजना के पातरों को घर भी मौया कराए जा चुके हैं साथी साथ गाउं को शौचमुट बनाने के लिए सभी पात्रों को शौचालियों का वित्रंडी किया जा चुका है ग्राम परधान में एवी पेस्टीम के माध्यम से किन सरकार वा राज्य सरकार से मांग की है कि उनके गाउं अभी भी कुछ दिक्कते हैं जिनको सरकार जल से जल देखे और उनको दुरुस्त कराएं उन्होंने बताया कि गाउं में अभी तक शंचान जाए की विवस्ता नहीं हो पाई है और सरकार भी इस और अपनी आखे मुंदेवाइटी हैं उन्होंने सरकार से मांग की है कि जल से इसके लिए पैसा बिल्वाएं जिससे गाउं में शंचान भाग एक बाराद घर वा एक पंचायद घर का मिर्मान पफांद्वारा खराया जा सके जी में कराम पिरधान जहर परविजाठ विलोक मुना पांडे जिला मुरादावार जो हमने अपने यह हैं वेकास यारे कराई है वह ओ लग आर डस कामों, आर डस राष्टे करा दी है मैंने टैसिजिसी टैसिजओन नाली ओर जो हमरे कामों किये पानी की निकासी की बात है जो बन पड़े थे काफी समय से, इसके बाद और भी नलों की जो रुवत है गाउं में, कई महले महले पूरे खाली हैं नलों से, हमारे हैं सबसे बड़ी समच्चा है हमारा गाउं नदी के किनारे है जहां पर 2-4 घर भी घाउं कुशी ने काट लिये, नदी ने, तो बहां की इसमच्चा है कि अब हमने पीछे काम करा लिया, बाड़े भाद से बोलके उनमें कच्छा काम करा दिया, पक्का नहीं हुआ, तो तो हमें अड्डियों की पिचिंग की बहुत सपी जरूतर ना तो हमारा गाउं कट जाए उका रास्ता हमारे हैं दो किलो मीटर रजोड़ा कंदरदेव से जयत्पर विसाड तक कोई रास्ता नहीं है यानि की लड़कियों की साधी भी कैंसे हो जाती है राश्ते के पीछे हमारे गाउं तो कुई बड़ा भढान यह जिए बस नहीं आते हैं तो किलो मीटर हमें पैदल जाना पड़ता है हमारे बलड़कियों इस तादी विवी दो किलो मीटर रूंग जान पैदल आती हैं पूर चोमासे मोड़ी बारे सोटे और रास्ता बंद हैं की मरीजों को जाना पड़ता है यह साब हमारे यहां की समच्चा है सड़क और तो पहले रास्ते की रास्ते की और अड्डियों की कि अग्यों कि कि